जो है फोर चूँकि प्राइम आइडियल प्राइम नंबर नहीं है तो इस कंडीशन में ये प्राइम आइडियल नहीं होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number six, the area bounded by the curve y बराबर सॉरी एक्स बराबर वाई स्क्वायर एंड वाई बराबर एक्स स्क्वायर इज। तो ये हमें एरिया निकालना है। तो सबसे पहले हम कर्व बनाते हैं, तो वाई एक्स बराबर वाई स्क्वायर है, एक्स बराबर वाई स्क्वायर, इस कर्व को किस तरह से बना सकते हैं, यहाँ पे देखें तो y की वैल्यू कुछ भी हो, पॉजिटिव नेगेटिव, x की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव रहनी है। तो यहाँ से ये देख के यहाँ से सिंपली हम इसको बना सकते हैं, क्योंकि y की वैल्यू नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, इसकी वैल्यू पॉजिटिव रहनी है। इसी तरह से अगर x की वैल्यू नेगेटिव हो पॉजिटिव हो कोई फर्क नहीं पड़ता, यहाँ पे y की वैल्यू पॉजिटिव रहेगी। तो ये हो गया हमारे पास ये वाला कर्व। अब इन दोनों कर्व से बाउंडेड कर्व कौन सा है, ये कर्व है हमारे पास। तो यहाँ से हम एरिया निकालना है, तो एरिया क्या होता है हमारे पास, सिंपली पहले कट पॉइंट निकालें, एरिया हम निकालेंगे, पहले कट पॉइंट निकालें। कट पॉइंट निकालने के लिए y बराबर सॉरी x बराबर वाई स्क्वायर, वाई बराबर एक्स स्क्वायर दोनों थे, इनके कट पॉइंट निकालने हैं हमें। तो यहाँ से हमने क्या किया है, y x बराबर क्या है वाई स्क्वायर, एक्स बराबर क्या है वाई स्क्वायर। तो यहाँ से y बराबर एक्स स्क्वायर में मैं x की वैल्यू पुट की तो y बराबर वाई फोर, यही हो गया y y minus y minus y to the power three equal to zero. तो y बराबर जीरो और वन दो टर्म आ गई। वैसे दो टर्म दो वैल्यू और आएंगे जो कि कॉम्प्लेक्स नंबर्स होंगे। जब इसको हम सॉल्व करेंगे दो वैल्यू और आएंगे जिनको हमने इग्नोर किया है क्योंकि वो कॉम्प्लेक्स नंबर्स होंगे, उनसे हमें कोई मतलब नहीं है। तो ये हो गया जीरो और वन हमारे पास सिंपली। तो एक्स, एक्स बराबर जीरो पे वाई बराबर जीरो, एक्स बराबर वन पे सॉरी वाई बराबर वन पे एक्स बराबर वन, किसी भी इक्वेशन में पुट करके देख सकते हो, इसमें इसमें किसी भी इक्वेशन में पुट करके देखोगे तो आपके पास ये वैल्यूज आ जाएंगी। ये हो गया हमारे पास। तो zero zero and one one are the cut point, ये दोनों पॉइंट जो है वो कट पॉइंट है। ग्राफ में भी देख सकते हैं, एक तो ये कट पॉइंट है, एक ये कट पॉइंट है, तो दो कट पॉइंट हो गए हमारे पास। अब हमें एरिया निकालना है, तो एरिया निकालने के लिए क्या है, simply D double integration d y of d x, ये हमारे पास इंटीग्रेशन का फॉर्मूला होता है। अब हमें लिमिट अप्लाई करनी है, तो देखते हैं यहाँ पे एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू जो पीछे है वो कहाँ तक जा रहा है, एक्स की वैल्यू जो है वो कहाँ से कहाँ तक जा रही है। तो एक्स की वैल्यू जो है वो जीरो से और वन तक जाएगी, तो ये हमारे पास हो गया जीरो टू वन। और जिसका पहले करना है d y, d y y कहाँ तक जा रहा है, तो वाई जा रहा है हमारे पास यहाँ से, ये देखते हैं y की वैल्यू इस तरह से जा रही है, तो y की वैल्यू यहाँ से और यहाँ तक जा रही है। तो y बराबर नीचे वाला क्या है, y बराबर एक्स स्क्वायर, और ये यहाँ से देखें तो y बराबर अगर हम निकालना चाहें इसमें से, इसमें से तो y बराबर रूट एक्स, तो ये हो गया y बराबर एक्स स्क्वायर टू वाई बराबर रूट एक्स और डी बाई डी एक्स। अब इसका इंटीग्रेशन करना है, तो पहले सिंपली डी वाई के करस्पॉन्डिंग करेंगे वन लेके, तो ये हो जाएगा हमारे पास जीरो टू वन वाई और ये हो गया x square two root x. Limit apply की तो root x minus x square और zero to one d x. अब यहाँ से हमने फिर से एक्स के करस्पॉन्डिंग इंटीग्रेशन किया तो इसको रूट एक्स को क्या लिख सकते हैं, x to the power one by two, वो हो जाएगा x to the power one by two, तो इसका इंटीग्रेशन होगा तो x to the power one by two upon one by two plus one, तो ये sorry one by two plus one ये हो गया x to the power three by two upon three by two या two upon three x to the power three upon two, ये हमारे पास यहाँ से आ गया
भाई कितनी गलत लगा के गया ये, ना बंदा कोई काम कर सकता है।
minus x cube upon three. तो अब यहाँ पे हमने लिमिट अप्लाई की तो जीरो पे तो वन पे क्या तो वन अपॉन वन या टू है तो टू अपॉन थ्री, वन यहाँ पे क्या तो वन अपॉन थ्री और जीरो पे दोनों टर्म जीरो हो जाएंगे तो two upon three minus one upon three equal to one upon three इसका करेक्ट आंसर आ गया।